Hello guys, you are welcome. अगर आप भी dream eleven पे अच्छे खासे टीम बनाकर भी बार बार हार जाते हो, जो पैसा लगाते हो वो भी वापस नहीं आता है, ठीक है ना, यानी कि आप विनिंग जोन में भी नहीं जा पा रहे हो, आपका टोटल पैसा वेस्ट हो रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। आप जोश में जरूर बना देते हो टीम को, किसको रखेंगे, इसको रखेंगे, इसका रैंक कितना है, इसका रैंक, मतलब जैसे भी आप टीम बनाते हो बना लेते हो जोश में आके, और बाद में आपको क्या मिलता है, घंटा कुछ भी नहीं मिलता है, आपका पूरा पैसा बर्बाद हो जाता है, यानी कि आप विनिंग जोन में भी जा नहीं पाते हो। अधिकतर लोगों के साथ ऐसा होता है क्योंकि वह तीन गलतियां करते हैं जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझे ना। आपको पहले ये समझना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से मतलब कि dream eleven पे अर्निंग कर पाओगे। अगर आप सोचोगे कि नहीं मैं आसानी से बनाकर जीत जाऊंगा, फर्स्ट रैंक पे आ जाऊंगा, तो फर्स्ट रैंक तो दूर दोस्तों, आप विनिंग जोन में भी नहीं आ पाओगे। और मैं भी गारंटी नहीं देता हूं आपको कि आप फर्स्ट रैंक पे आ जाओगे, ठीक है। लेकिन इतना जरूर मैं कहूंगा कि आप एक अच्छे रैंक तक आ सकते हो। अगर आप पांच पचास रुपए इन्वेस्टमेंट किए हो तो कम से कम दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ तक इनकम कर सकते हो। मैं उस टाइप में आपको बता सकता हूँ एक छोटा सा रास्ता जो कि आपको बहुत ज्यादा सहायक बन सकता है, ठीक है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। और हाँ, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा दोस्तों। और वीडियो को समझने का पूरा कोशिश कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आप कहाँ पे क्या गलती करते हैं जिसके कारण आपका पैसा टोटल वेस्ट होता है, ठीक है। आपको कुछ मिलता नहीं है उसके बदले में। तो ध्यान से देखिएगा, पूरा अच्छे से समझिएगा। दोस्तों dream eleven का सबसे पहला फंडा है टॉस, समझ लेना, जो कि टॉस होता है, टॉस सबसे पहला प्रॉब्लम है जो कि बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट आपको ध्यान देना चाहिए टॉस पर कि कौन सा टीम पहले बैटिंग कर रहा है और कौन सा टीम पहले बॉलिंग कर रहा है, समझे ना। तब आप समझ पाएंगे कि आपको किसको टीम में क्या बनाना है, कप्तान किसको बनाना है, वाइस कप्तान किसको बनाना है, तब जाके आपका अर्निंग अच्छा हो पाएगा। तो आप टॉस पे ध्यान दें। आज जिसका पहले बैटिंग रहे दोस्तों उसी को आप कप्तान बनाए, चाहे वाइस कप्तान बनाए। अगर बॉलिंग के तरफ से प्लेयर अच्छा है तो आपको बॉलिंग के तरफ से कप्तान या वाइस कप्तान बनाना है। अगर बैटिंग के तरफ से बैटिंग वाले प्लेयर अच्छे हैं तो आपको उधर से बनाना है। लेकिन आपको ये ध्यान देना होगा कि टॉस पहले कौन जीता है, समझे ना। तो आपको ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको इस पर पूरा तरह से ध्यान देना चाहिए। और दोस्तों दूसरा प्रॉब्लम जो है सबसे बड़ा है वो लाइनअप है, समझे ना। आपको लाइनअप ध्यान देना पड़ेगा कि कब लाइनअप दे रहा है, कब ऑन कर दिया है। ग्रीन लाइट जो देता है दोस्तों तो वही बताता है कि कौन सा टीम कब खेलने वाला है, ठीक है ना। और रेड लाइट में जो रहेगा दोस्तों वो समझिए नहीं खेलेगा, ये प्ले नहीं करेगा और ये प्ले करेगा। तो आपको ये हंड्रेड परसेंट ध्यान देना है कि आप ऐसा नहीं करो कि अगर दो बजे मैच है, ठीक है, आप क्या किए उससे पहले दो घंटा पहले या तीन घंटा पहले ही टीम बना दिए, और टीम बनाने के बाद क्या होता है, आप बिंदास छोड़ देते हो कि चलो मैं तो वाइस कप्तान कप्तान चुन के डाल दिया हूं अच्छे से, बहुत अच्छा मेरा विनिंग आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं करना है। जैसे ही आपका टाइम खत्म हो, यानी कि अगर मान के चलिए सात बजे से मैच है तो आपको आधा घंटा पहले यानी कि सिक्स थर्टी में लमसम आपको देख लेना है, लाइनअप आ जाता है, ग्रीन लाइट शो कर देता है कि कौन प्लेयर खेल रहा है कौन प्लेयर नहीं खेल रहा है। आप वहां पे चेंज कर ले, एक्सचेंज कर ले। कभी कभी क्या हंड्रेड परसेंट हमेशा ऐसा होता है कि आप जिसको रखते हो अपने टीम में वो प्लेयर नहीं खेलता है और आपका पैसा जो है लॉस में चला जाता है, ठीक है ना। तो आपको ये भी ध्यान देना होगा, ये भी बहुत बड़ा फंडा है, समझ गए ना। बहुत लोग अनजान है इस बात से, वो क्या करते हैं डायरेक्ट टीम बनाते हैं, छोड़ देते हैं, छोड़ना मैच जितना बजे होगा खेले के जीत जाएंगे, ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, प्रधानमंत्री बन जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट दोस्तों इस बात का ध्यान देना होगा, ठीक है। और दोस्तों तीसरा जो है सबसे बड़ा मैटर ये भी है, कप्तान और वाइस कप्तान, समझ गए ना। आपको देखिए पहले dream eleven खेलने से पहले आपको प्लेयर के बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों। बहुत लोग क्या करते हैं ना, एक करोड़ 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 मिल रहा है, वो डायरेक्ट टीम बनाते जाते हैं, दो सौ तीन सौ पांच सौ डेली लगाते हैं, डेली हारते हैं, उनको बदले में कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। तो आपको पहले समझना होगा कि आखिर टीम बनता कैसे है और टीम में कौन प्लेयर कितना अच्छा है, कौन कैसा परफॉर्मेंस देता है, उस हिसाब से आपको टीम क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप सोचेंगे कि नहीं मैं सही अंदाजे से कोई भी टीम को रख लूंगा, परसेंटेज के अनुसार रख लूंगा और जीत जाऊंगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप उसमें हार सकते हो और हंड्रेड परसेंट हार सकते हो, ठीक है। आपको ध्यान देना होगा पहले, ठीक है। जैसे आप रोटी खाते हो उससे पहले ही जान जाते हो कि रोटी का स्वाद ऐसा है, ये है, वो है, आटा का बनता है, ये बनता है, तब आप उसको खाते हो अच्छे से, समझ गए ना क्या फायदा है उसका, क्या नुकसान है, सब कुछ जान के कोई भी तरह का चीज को आप इस्तेमाल करते हो। तो dream eleven भी सेम टू सेम वैसा ही है, कोई फंडा नहीं है कि लक है ऐसे ऐसे मार दिए जीत जाएंगे, फर्स्ट रैंक पे आ जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। पहले आपको प्लेयर के बारे में जानना है अच्छा से कि जो बैटिंग करता है उसका क्या हालात है, वो कैसा प्लेयर है, कौन कितना अच्छा बैटिंग करता है, उस हिसाब से आप उसको कप्तान या वाइस कप्तान चूज करें, ठीक है। बॉलिंग में भी यही बात है दोस्तों, बॉलिंग में कौन सबसे ज्यादा अच्छा है जो कि हमेशा यानी कि चार विकेट या पांच विकेट या तीन विकेट लेके ही जाता है। आपको जो प्लेयर के बारे में पता है उसके बारे में पहले जानकारी कीजिए, तभी आप टीम बनाइए, नहीं तो आप डेली हारिएगा, आपको मिलेगा बदले में कुछ भी नहीं, समझ गए ना। तो जो बॉलिंग अच्छा कर रहा है उसमें भी आप कप्तान और वाइस कप्तान का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और ऑलराउंडर में भी कभी कभी क्या होता है दोस्तों कि ऑलराउंडर का भी जो प्लेयर रहते हैं वो बैटिंग भी अच्छा करते हैं और बॉलिंग भी बहुत अच्छा करते हैं, ठीक है। विकेट भी ले लेते हैं, कभी कभी रन भी मार दिए, जैसे कि सौ रन साठ रन जो भी मार दिए, बैट विकेट भी ले लिए तीन या चार, तो ये जो कप्तान जिसका बना रहेगा वो क्या होगा, विन हो जाएगा। तो ऐसा होता है। तो आपको ध्यान देना है इस बात को लेकर कि अगर ऑलराउंडर का भी प्लेयर बहुत ज्यादा अच्छा है, आपको उसके बारे में जानकारी होना चाहिए, अंदाजा नहीं मारना है तीर, ठीक है ना, जानकारी होना चाहिए। उसके बाद तो आप टीम क्या करते हैं ना, देखा देखी में बहुत लोग क्या करते हैं, फटाक से टीम बना लेते हैं और लगा देते हैं पैसा, और बाद में हार के ओहो आज मेरा इतना बर्बाद हो गया यार। ऐसा नहीं करना है। जो भी dream eleven team बनाता है, जो भी अच्छा रैंक लाता है, जिसका रैंक छह तक, सात तक, आठ तक या नौ तक जाता है, तो वो भी समझिए हाईएस्ट रैंक है उतना के बीच में, ठीक है ना। तो आपको सबसे पहले दोस्तों ये समझना होगा कि कौन प्लेयर कितना अच्छा खेलता है, किसका परफॉर्मेंस कहाँ पे कैसा रहता है, आप ये समझिएगा, तभी आप dream eleven पे टीम बनाना, ठीक है ना। अब वरना जो पैसा आप टीम पे लगाते हो दो सौ या पाँच सौ उसका आप चना बेच देना, उसमें आपको फायदा मिल जाएगा, ठीक है ना। आपको उसमें कमा लीजिएगा दो सौ रुपया हंड्रेड परसेंट। लेकिन Dream11 में टीम मत बनाना अगर आपको प्लेयर के बारे में पता नहीं हो तो, ठीक है ना। लक कुछ भी साथ नहीं देगा आपको वहां पे। आप सोचिएगा कि लक साथ दे देगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, लक वहां पे कोई साथ नहीं देगा आपको, वहां पे आपका टैलेंट ही साथ देगा और प्लेयर का अंदाज ही, ठीक है ना। अगर प्लेयर का अंदाज है तभी आप जीत पाओगे, वरना आप नहीं जीत पाओगे, आपका पैसा बर्बाद ही होगा, ठीक है ना दोस्तों। तो ये तीन चीज था जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। पहला हो गया टॉस, समझ गए ना, और दूसरा हो गया लाइनअप, सॉरी पहला और दूसरा हो गया लाइनअप, लाइनअप पे भी ध्यान देना है। और तीसरा जो प्लेयर सबसे अच्छा है उसको कप्तान और वाइस कप्तान के थ्रू पे आपको ध्यान देना है, ठीक है दोस्तों। बस यही इसका फंडा था, आपको इतना समझना था। इतना अगर आप समझते हो तो आप टीम को अच्छे से बना सकते हो और अच्छा विन कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर दोस्तों। जब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा, जय हिंद।